ये आकाशवाणी है। अब आप विशाल शर्मा से समाचार सुनिए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षी सांसदों द्वारा उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ का उपहास करने पर गहरा दुख व्यक्त किया है। सोशल मीडिया पोस्ट में राष्ट्रपति ने कहा कि चुने गए प्रतिनिधि अपने विचार व्यक्त करने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन उनकी अभिव्यक्ति शिष्ट और सम्मानजनक होनी चाहिए। सोशल मीडिया पोस्ट में उपराष्ट्रपति ने कहा कि उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से टेलीफोन आया है, जिसमें उन्होंने कुछ सांसदों की अभद्र नाटकीयता पर दुख व्यक्त किया है। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री को लेकर विपक्ष पर कड़ा प्रहार किया। संसद के बाहर मीडिया से बातचीत में श्री ठाकुर ने आरोप लगाया कि हाल के विधानसभा चुनावों में हार की हताशा विपक्ष के चेहरे पर स्पष्ट है। विपक्षी सांसद थॉमस चाजिकादान और ए एम आरिफ को अनुचित व्यवहार के लिए आज लोकसभा से निलंबित कर दिया गया। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने सदन में गंभीर कदाचार के लिए दोनों सांसदों को निलंबित करने का प्रस्ताव पेश किया, जिसे ध्वनिमत से पारित कर दिया गया। लोकसभा सुरक्षा चूक और सांसदों के निलंबन के मुद्दे पर संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही बाधित हुई। इससे पहले लोकसभा की कार्यवाही शुरू होते ही कांग्रेस, जनता दल यू, वाम दल और अन्य सदस्य सदन के बीचों बीच आकर नारेबाजी करने लगे। अध्यक्ष ओम बिरला ने विरोध कर रहे सदस्यों से अपनी सीटों पर जाने का आग्रह किया, लेकिन उन्होंने विरोध जारी रखा। हंगामे के बीच अध्यक्ष ने प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की। बाद में उन्होंने सदन की कार्रवाई को दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया। सदन की कार्रवाई जारी है। राज्यसभा में आज सुबह भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी एम और तृणमूल कांग्रेस के सदस्य सदन के बीचों बीच आकर सुरक्षा चूक के मुद्दे पर गृह मंत्री अमित शाह के बयान की मांग कर रहे थे। सभापति जगदीप धनखड़ ने सदन की कार्रवाई पहले सवा ग्यारह बजे, फिर से साढ़े ग्यारह बजे तक और बाद में बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत कुल 1309 रेलवे स्टेशनों को विकास के लिए चिन्हित किया गया है। लोकसभा में एक प्रश्न का उत्तर देते हुए रेल मंत्री ने कहा कि 560 से अधिक ऐसे चयनित स्टेशनों पर काम शुरू कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मंत्रालय अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत शहरों और रेल से संपर्क के लिए यातायात योजना और मास्टर प्लान पर काम कर रहा है। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने देश में कोविड के मामलों में वृद्धि के मद्देनजर सभी राज्यों से सभी एहतियाती उपाय करने को कहा है। उन्होंने कहा कि देश को सतर्क रहने की आवश्यकता है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर मांडविया वर्चुअल माध्यम से विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ स्वास्थ्य सुविधाओं और सेवाओं पर उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। डॉक्टर मांडविया ने कहा कि सरकार स्वास्थ्य संबंधित बीमारियों पर नियंत्रण के लिए सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सहायता देने को तैयार है। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल ने बताया कि वर्तमान में कोविड के 2300 सक्रिय मामले हैं। उन्होंने कहा कि पिछले दो सप्ताह में देश में 16 लोगों की मृत्यु हुई है। सभी राज्यों के प्रतिनिधियों ने अपने अपने राज्यों में तैयारियों के बारे में जानकारी भी दी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज तेलंगाना के भूदान पोचमपल्ली में बुनकरों को आश्वासन दिया कि पोचमपल्ली बुनाई को और बढ़ावा देने के प्रयास किए जाएँगे। राष्ट्रपति ने आज सुबह यदाद्री भुवनगिरी ज़िले के भूदान पोचमपल्ली गाँव का दौरा किया। उन्होंने पोचमपल्ली रेशम और कपास की अनूठी इक्कत बुनाई की कला को अगली पीढ़ियों तक पहुँचाने के प्रयासों की सराहना की। राष्ट्रपति ने पोचमपल्ली बुनाई को जीआई टैग दिए जाने पर प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने देश के अन्य हिस्सों के बुनकरों को भी पोचमपल्ली की जानकारी प्रदान करने का सुझाव दिया। तमिलनाडु के उच्च शिक्षा मंत्री पोनमुडी को भ्रष्टाचार के एक आरोप में मद्रास उच्च न्यायालय ने दोषी पाया है। न्यायमूर्ति जी जयचंद्रन ने पोनमुडी और उनकी पत्नी को दोषमुक्त किए जाने के बाद पहले के आदेश को रद्द कर दिया। भ्रष्टाचार रोधी और सतर्कता निदेशालय द्वारा एक मामले में पी विसालाक्षी ने 2011 में आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज कराया था। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।